ये उन दिनों की बात है तू मेरी सीट पर जाके बैठ जाना क्यों? मैं नहीं से राखी बनवानने चाहता अगर उसे मुझे राखी बांद दिना तो आई लवी कभी नहीं कहेंगी और शर्ट भी हारूंगा नाग भी कटेंगा और पाल भी कटेंगे समझा कर यार इतनी तो यह गड़े मेरे अब जाके बैठ जाना यार ठोड़ रहे हैं अच्छा सर आप मुर्गा बना लो कूटलो पीडलो पर ये राखी क्यों बनवारे हो सर अरे तुम तो पहले से ही गदे हो और तुमको मुर्गा क्यों बनाओ और अगर तुझे मुर्गा बनाया तो मुर्गा बुरा मान जाएगा चुपचाप राखी बनवाओ मुझे ऐसा लग रहा था जिसे रसना की नदी में मेरी चॉकलेट की नाव है और पतवार समीर चला रहा हो जगा समीर ने बतली अब मुझे यकीन हो गया कि वो भी मुझसे राखी नहीं बनवाना चाहता यानि दोस्ती दोस्ती से थोड़ी स्यादा वाली सर एक मिनट राखी लगों को बाद में राख्षी बन देगी सबसे पहले हो कहां गया अब उस समीर को राख्षी बनवाई खूँआ अब इसा क्यों बोल रहे है आप सर इसने ये लाइबरेरी से किताब लिची और इस पर ये फ्लेम लिखा था फ्लेम याने की जॉला तो क्या उस जॉला से लाइबरेरी की कोई बुग जल गई भी तो क्या कि अख़र काते हैं यह देखने के लिए कि उनके साथ निका भविष्ट निया होगा जैसे कि क्या वो दोस्त होंगे या फिर प्रेमी पेमी का है या फिर उनकी शादी होगी वाया जी तरीका है यह भविष्ट नेखने का देखो सभी जोडे आस्मान में बनते और तुम्हारा जोड़ा तुमको तो मिली जाएगा अभी तो सिर्फ अपने भविष्ट की चिंता का तुम्हें बड़े होकर क्या बनना है तर इस लड़के का पढ़ाई से जादा इन सब चीजों में मन लगता है आज अगर क्लास की सारी लड़किया इसे राखी बानेगी तब इस हवारा का सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई में मन लगेगा तो इसकी सजागिया है कि क्लास की सारी रड़किया इसे राखी बानेगी और इसकी बहन बढ़ेगी समीर ख़ले हो जाओ और यहां हो मेरी और समीर की लफ स्टोरी तो साब सीडी की तरह होगे कभी अचानक आस्मा की उचाईयों को छूती और तभी किसमत साब की तरह मेरी उम्मीदों को फिर जमीन पर लाकर पटकती ती आज भी पापा किसमत के सौदागर बनकर मेरी लफ स्टोरी का सत्यानाश कर रही है यह मैंने प्यार किया की तरहा हर लफ स्टोरी में पापा विलन बनकर क्यों टपक पड़ती है आ तो इस सजा की शुरुआत नहीं करेगी नहीं पड़ी हो जाओ राकी से राखी बांदी तो इधर तुम्हें राखी बंदेगी और ओधर तुम्हारे बाल किसी कपर की सबसे अच्छी मेमरीज रक्षा बंदन से रिलेटेड हो ये बात आज बहुत फणी लगती है है ना बट उस वक्त दुनिया का हर सैट सॉंग मेरे कालों में बच रहा था आज तो ना समीर के बाल कड़े ही कड़े है हाथ आगे बढ़ाओ समीर समीर आथ नैना की तरफ आगे बढ़ाओ नैना राक्षी बांदो नैना राक्षी बांदो में समीर को राक्षी नहीं बांद सकती में समीर को राक्ी नहीं बांदो में समीर को कैसे राक्षी बांदो ऐसे बांदो अरे अपने हाथ आज़ा की बांदो हाथ से तो बांद सकती हूँ पर मैं दिल से समीर को भाई नहीं मान सकती इसने बांदो क्या फालतू की बात है कर रही हो तो वह मतलब पाप आई मीन सर मैं ये समीर जैसे बत्तमीज और नलायक लड़के को भाई भी कैसे बोल सकती हूं? हाँ, इसकी गलतियों को कैसे बोल सकते हैं? इसने चोरी की थी, चीटिंग की थी, मैं इसके साथ कोई भी रिष्टानी रखना चाहती। अरजुन भाईया के जागा कैसे थे सकती हूं मैंसे? तो मैं से राखी नहीं बांद सकती हूं? हाँ, सर, नैना सही कह रही है, हम अस बत्तमीज और नालायक लड़के को राखी नहीं बांदेंगे हाँ, सर, ये सही बोल रही है मैं तो कही राखी को राखी नहीं बांदेंगे हाँ, हाँ, ठीक है, और ऐसी भी, मुझे कोई शॉप नहीं है, तुम लोग से राखी बंद मानने का तुम किसी थे भाईय बनने के लायक भी नहीं हो, समझ भी नहीं हो पंडित, अब हमें भी घटिया नालाक और बत्तमीज बनना पड़ेगा तभी लड़की पास आएंगी गुरू मैं तो के तो अभी शुरू करते हैं ना, जाओ, अभी जगे बेठो मैं तो अच्छी एक्टिस थी ही पर रोमियो बनने की क्लास लेते-लेते समीर भी अच्छा एक्टर बन गया था वाह, समीर, वाह ये जाब है तुम्हारी जैब प्रिकास जी के नाती तुमको शरम नहीं आती अरे, कस्सम खाने के लिए एक लड़की भी राखी बहानने को तैयार नहीं है समल जाओ, सुद्रो अभी उम्र है तुम्हारी जाओ, बैठ जाओ प्रिंसिपल सर भोले थे वो नहीं समझ पाये कि ये समीर की बहिस्जती नहीं बहुत बड़ी इस्जत है समीर हर लड़की के दिल में था हर लड़की मरती थी इस पर अज़ा देखा, लड़कीया किदी समांट निखली हमें राखी भी बांदी और टौफी भी खाली हम्हम और समीर के तना लटी है इसे तो एक भी राखी नहीं मिली अरे समीर अपना हीरो है इसे कॉन लड़की राखी बांदना चाहेगी और हम, हमने इसा कॉन सो गुना कर दिया यही ना कि हम सीधे साथे है अरे अच्छाई का जमाना ही नहीं रहा भाई, बात अच्छाई की नहीं सिर्फ बात है अच्छी शकल की तो अगली जनम में ना दंग की शकले लेके पैदा होना सभी कह रहा समीर पर वो देखी मनी बीन, चमची नेना कितनी स्माड निकली क्यो ना ठकिया उसने मैं राकी नहीं बांधेंगी इस बत्तमीज अनालाग लड़के को और वो सारी लड़किया हाँ हाँ हम राकी नहीं बांधेंग इस बुरे लड़के को देखा अच्छे होने की सजा और बुराई का इनाम लेकिन जो भी हो यार तू एक चीज तो समझा ला वो नेना तुझे फुल लाइन दे रही है जा के बात कर ले, पटा ले आजु बाजु देख डल I love you boy dal और जा के सरतूरी करडा भावी जी जा है बेला, क्यों चिल ला रही है भावी जी आपके बस ठंडा का एक्स्टर बोता ले क्या? वो बटुद्रा से मेरे भाईया आए है वाव बेला, भाईया ही आए है ना कोई भी आईपे तो नहीं आया ना भाईया को इतना ही ठंडा पिलाने का शौक है तो मंगा ले तो एक कैरेट उसमें क्या है रोज दोज किसी क्या मांगने नहीं जाना चेंगा घर की बरकत जाती है अब भावान ची उटना बलाए भाभी जी आप तो अपनी है ना इसलिए आ जाती हूं बार बार मैं अपनी हूँ वो कैरेट तो अपनी नहीं है ना वो तो पैसे से आती है ना और देख लो खाल ही पड़ी है पूरी किराने वाले ने बिजवाई ही नहीं ओ भाई भेंजी कैरेट ओ भाई इसको भी यूमनों ना ठाक है बाभी जी कहा रोको रखने मेरे सर पे रख यहीं पे पुरानी वोटल कहा है वो पड़ी है उधर उठा ले जाके उन दिनों आज की तरह एक उंगली पर हर चीज हमारी पहुच में नहीं होती थी हर चीज बहुत सोच समझ कर इस्तमाल में लाई जाती थी पूरा सिस्टम था कि किस मेहमान को कोल्डरिंग पिलानी है किसको चाय और किसको सिर्फ पानी क्यूंकि कोल्डरिंग का पूरा क्रेट और पैकेट वाली चाय पत्ती ऐसी पानी में नहीं भाई जाती थी भाबान जूट ना बुलाए भाबी जी इस बार ना आपको बोतल दूट से दोख कर दूँगी हा अच्छा अब आया है तो मैं ले लेती हुए भाबी जी मुझा के पापा को ना बहुत पसंदे तो मैंने एक और ले लिया अरे दूट से दोख के दे जाओंगी भाबी जी तू नहीं काम कर तू चोकलेट था मैं पानी पिकर रहती हूँ अपनी बैक तो दे कर जा अहां जल्दी आ अहां अहां मुझा मुझा अमुदी अरी अहां अहां 目 अ अ मुझा झाल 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 तो मैं इतना बुरा इंसान हूँ नैना, तुम्हारी वज़े से आज मजे किसी ने राखी ने बांदी तुमने मेरे बारे में इतना जो कुछ कहा तुमको पुरा लगा? You really think कि मैं बत्तमीज नोटन की बाज आवारा लड़का हूँ? नैना, तुम्हें मुझसे कोई भी रिष्टा ने रखना गया? नहीं? नहीं? नहीं वो… मतलब वो… नहीं वाला नहीं नहीं तो कौनसा वाला नहीं? वो… वो… दूसरा वाला नहीं नैना, नहीं तो नहीं होता है न? दूसरा वाला पहला वाला ये सब क्या बोल रही हो तुम? कैसे समझाओं? मतलब वो दूसरा वाला नहीं, वो नहीं, नहीं होता, वो औफ, क्या भोल रही है नहाइन? वही तो, तुम ये क्या भोल रही हो? नहीं, इसलिए क्योंकि मुझे तुम्हें राकि नहीं बाद नहीं थी, बोलो मैं, मैं क्या भोलू? तुम बोलो तुम्हें भी तुम उचसे राखी नहीं बनवानी थी न मैंने देखा था तुम्हें सीटा तरबदल करते हूं देखा था फिर भी समझा नहीं तुमने नहीं मैं समझ गई न क्या समझ गई मैं समझ गई की की कि तुम मुझे राखी बानना नहीं चाती और मैं तुमसे राखी बनवाना नहीं चाता हूँ पर नैना, हम दोनो ऐसा चाह क्यों रहे हैं क्योंकि हम दोस्ट हैं रैट और दोस्ती का स्विकार यानि प्यार का इकरार ये मान लिया जाता था उस समय आज की तरह बॉइफरिंड गर्फरिंड जैसे वर्ड्स यूज नहीं होते थे और बेप्स, बिएफफ या फ्रेंड्स विक बेनिफिट्स, ये बड़ी, वो बड़ी, एक्सिट्रा एक्सिट्रा जैसे शब तो सोच भी नहीं सकते थे हमें पता भी नहीं था कि रिष्टों के इतने नाम हमारे डिक्शनरी में या लाइफ में कभी आएंगे नेना हम दोस्त हैं कि नहीं हाँ हम दोस्त है एक दोस्त दूसरे दोस्त को चौकर तो नहीं सकता है न तो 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 नेना घरने चलना क्या स्वारी वो प्रीती आगई मुझे जाना होगा तो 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 कुछ ने आख नहाज़ समय दो दो, कर अब दो को मत दो. कर दोselो दोगा है, जो को अब दोखा है, अब दोखा है. इसकी हाइट छे फूट एक इंज है और इसका रंग गो रहा है और ममी यह पांस पी यह अच्छा है ना और भी देख ले ने ना ममी सुना ना अखना कहा जा रही है मैं वो शेफाली के घर जा रही हूँ अर्जुन भहीया पहुचे है रहा है शाइफाली आया आया नेन अर्योद चुछ hè बहीया रहा अन्यृण बाह्या थे वापस चुला गया नेन नेना, तुने आथ समीर को राखी बान दी क्या? अरे बताना, इतना कहतरा रही है? मैं क्यों राखी बान दी उसे? और वो क्यों मुझसे राखी बन बाएगा? आथ समीर ने मुझे साफ साफ बोल दी यह हम दोस्ते क्या? क्या का दोस्त? क्या की बउफ्रेंझ? तु और समीर, गल्फ्रेंबऌएथ मत्स क्या सिखता ह॰ए ऑगे! और नेना, आगेता घषन दूर किर रिधे हाइं अने नेना, फिर से चला गए, बोल उसको ठीक से करें अरे नेना, पिर से चला गया! वो भीजी मुद बोल ला क्या? boyfriend छी कितना गंदा लगता है boyfriend दोस्त कितना निर्दोश और मासूम शापत है दोस्त हम दोस्त है अच्छा ठीक है तू और वो दोस्त है निर्दोश और मासूम दोस्त हम अच्छा सुन अच्छा वाला प्यारा वाला निर्दोश वाला दोस्त खुश आगे नेना थीक है तुझे पता है नेना आसमान ने पकड़ लिया क्या जो ही चिपक गई हाँ इधरा तुझे पता है मैना बिल्कुल थीक सोचती थी समीर को मेरी इमानदारी पसंद है मैं जैसी हूँ उसे मैं वैसी ही पसंद हूँ जमीन से चांद तक पहुँचने में जितना लंबा सफर करना होता है मेरी और समीर की पहली मुलाकात से लेकर हमारे दोस्त होने तक का सफर उससे भी लंबा था और इस सफर में इंग्लिश वाली सफरिंग भी कम नहीं थी एक तरफ मेरे प्यार वाली सफरिंग थी और दूसरी तरफ समीर शर्ट पूरी करने के लिए मुझे सफर कर रहा था पिर्फ पी मैं अर्ट वाली सफर्ट करी मुझे पीस